जय योगी।
नमस्कार, मैं आ चुका हूं उत्तर प्रदेश के Ayodhya में और इस Ayodhya में माननीय मुख्यमंत्री जी का Prabhakar Maurya द्वारा यहाँ पर श्री yogi mandir, आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का मंदिर बनाया गया था और यही मंदिर है। और कहें तो भगवे रंग में पूरी तरीके से इस मंदिर को रंगा गया है और यही मंदिर है। और मंदिर के अंदर जाके देखते हैं मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का जो मंदिर है, जो टेम्पल है, यहाँ पे है कि नहीं है। और कुछ लोगों का मानना है कि ये मूर्ति लगभग दो दिन हो गया, चौबीस घंटे से ऊपर इस मुख्यमंत्री जी का मूर्ति यहाँ पे क्या हो गया, कैसे गुम हो गया, कौन उठा ले गया, ये भी एक रहस्य बना हुआ है। अब कोशिश करेंगे दिखाएंगे। यहाँ के स्थानीय लोगों ने बताया, Prabhakar Maurya के एक छोटे भाई हैं, उन्होंने बताया है जो जो ये दरवाज़ा लगा हुआ है, इस दरवाजे को तोड़कर अगर कहें कि आप देख सकते हैं थोड़ा टेढ़ा है पूरा, इसे लगता है तोड़ा गया है किसी तरीके से, टेढ़ करके पूरा कहें तो बेंड करके इसको तोड़ करके मुख्यमंत्री का जो यहाँ पर टेम्पल था, मूर्ति था, इस मूर्ति यहीं पे था, इस मूर्ति को निकाल कर कहीं ना कहीं ये गुम हो गया। मैं कहूँ तो ये रहस्य बना हुआ है पूरे उत्तर प्रदेश ही नहीं, पूरे भारत में, अदर देशों में भी ये मुख्यमंत्री का मूर्ति कैसे गायब हो सकता है, कौन उठा कर ले जा सकता है, ये भी एक बहुत बड़ा रहस्य है। एक तो सूबे के मुखिया हैं और शासन प्रशासन उसी उन्हीं के अधीन आता है उत्तर प्रदेश में, और कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं ये कहा जाए तो ये सवाल उठता है कि मुख्यमंत्री के राज्य में, ये उत्तर प्रदेश में और मुख्यमंत्री का मूर्ति यहाँ से गुम हो जाना और ये रहस्य है, कौन लेकर गया, इसका जिम्मेदारी, इसका जवाब और यहाँ के स्थानीय शासन प्रशासन को भी देना चाहिए, क्योंकि ये Ayodhya है। एक तरफ Prabhakar Maurya जी ने कई स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जो प्रभु श्री राम का मंदिर बनवाया, मैं उनका मूर्ति बनवाया, यानी उनका मैंने मंदिर बनवाया, और आज देखने को मिल रहा एक हफ्ते बाद, मतलब एक हफ्ते पहले यहाँ पे मूर्ति की स्थापना हुई और यहाँ पे घंटी वगैरह सब कुछ है, देख सकते हैं, और किस तरीके से यहाँ पे आरती होती है, सब कुछ होता था। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि कौन उत्तर प्रदेश में यानी मुख्यमंत्री के मूर्ति को उठा ले गया, कौन यहाँ से गायब कर दिया, और इससे कहीं ना कहीं ये सवाल उत्पन्न हो रहा है शासन प्रशासन पे। और यहाँ के जो Prabhakar Maurya के भाई हैं, जो स्थानीय लोग हैं, उन वो लोग भी बता रहे हैं कि यहाँ पर आ, मैंने देखा नहीं कौन मूर्ति को ले गया, लेकिन तमाम स्टेटमेंट देखने को मिल रहा है कि शासन प्रशासन द्वारा कहा जा रहा है कि कि हम इस मूर्ति को नहीं लेकर आए और हमारे द्वारा नहीं लेकर गया गया। और यहाँ के जो स्थानीय जो इसका स्थापना कराए थे मूर्ति का, यानी कहा जाए योगी का जो मूर्ति का निर्माण कराए, स्थापना कराए, उनका भी कहना है कि मुझे नहीं पता। लेकिन जब पता नहीं है और ये उत्तर प्रदेश है और उत्तर प्रदेश के Ayodhya Ayodhya है और इस Ayodhya में अगर मुख्यमंत्री का मूर्ति गायब हो जाता है, गुम हो जाता है, कहीं ना कहीं ये सवाल बहुत बड़ा है। तो आइए बाहर का स्थिति दिखाते हैं और बाहर का स्थिति दिखाते हैं। यही एक और मूर्ति है जो माता दुर्गा की मंदिर है और एक उधर है और शनिदेव महाराज की मूर्ति है, शनि भगवान की मूर्ति है। और बताया जा रहा है कि जो यह मूर्ति बनाया गया है, ये मुख्यमंत्री का मूर्ति जहाँ पे बना हुआ है, ये विवादित जमीन है, उनके चाचा का हिस्सा है। इसमें क्या सच्चाई है और कुछ दिन में खुल के आ जाएगा और हम भी आप लोगों को सच्चाई रूप से रूबरू करवाएंगे। तब तक के लिए इतना ही, देखते रहिए Indian Newsday.